हेलो फ्रेंड्स, मैं सिम्मी आप सबका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कुछ इंटरेस्टिंग सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, लाइक करने में कुछ भी नहीं जाता है और अभी तक मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, चलिए इसी के साथ आज की ये इंटरेस्टिंग सी रेसिपी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो मैंने सारी जो सामग्री है वो इकट्ठी करके रखी है। ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मिक्स्ड veg पराठा। तो जिसके लिए मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश करके धो के रखा हुआ है। और ये देखिए, अब मैं इन सभी सब्जियों को अच्छे से काट लूँगी। कुछ सब्जियाँ हैं जिनको मैं ग्रेट करूँगी कद्दूकस की सहायता से और कुछ को फाइनली चॉप करके ले लूँगी, क्योंकि इन्हें हमें फिल करना है तो इन्हें हमें बहुत ही बारीक चॉप करना होगा। तो फ्रेंड्स, इधर मैंने ये देखिए आलू हैं जिनको मैं टुकड़ों में काट के उबलने के लिए रख दूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये टुकड़ों में काटने से ये आलू जल्दी उबल जाएँगे। और देखिए मैंने सारी सब्जियों को काट कर ले लिया है। ये देखिए ये पत्ता गोभी है, ये देखिए ये स्प्रिंग ऑनियंस है, ये है गोभी जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है, मूली को भी ग्रेट कर लिया है, और ये है हरा प्याज जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, और ये है गाजर जिसको भी मैंने ग्रेट कर लिया है, और ये है शिमला मिर्च, इसको भी मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। और ये देखिए ये कटी हुई हरी मिर्च है, ये अदरक है जिसको मैंने फाइनली ग्रेट किया हुआ है, और धनिया है बहुत सारा कटा हुआ। तो फ्रेंड्स, ये सारी सब्जियां हैं जिनको मैंने काट लिया है। और इधर देखिए ये मैंने हरे धनिया और टमाटर की चटनी बनाने के लिए सारा सामान रेडी किया है। लहसुन की कली, हरी मिर्च, धनिया, टमाटर और प्याज। तो फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों से मैं हरी चटनी बनाऊंगी। और इधर देखिए हमारे ये आलू हैं, ये उबल चुके हैं बहुत ही अच्छी तरीके से। फ्रेंड्स, अब हम इनको छील लेंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, अगर काट के रखते हैं तो जल्दी उबल जाती क्योंकि क्वांटिटी आलूओं की थोड़ी होती है। अगर आपका कुकर थोड़ा आधा भी हो तो भी पूरे साइज़ के आलू उबलते तो उबल जाते हैं, लेकिन अगर थोड़े उबालने हो तो आप इस तरीके से कट करके उबालिए, बहुत ही जल्दी उबल जाते हैं। अब मैं उनको भरत बना लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये थोड़े से आलू इसलिए लिए हैं, वैसे तो आलू भी सब्जी है, लेकिन इससे क्या होगा कि हमारी जो और सारी जितनी वेजीज हमने ली हैं ये सारी अच्छे से बाइंड हो जाएंगी, फैलेंगी नहीं। तो मैंने भरत बना लिया था। अब देखिए यहाँ पर मैंने मिक्सर लिया है और ये चटनी मैं बनाने जा रही हूँ। जितना भी सामान मैंने काट के रखा था मैं सभी इस आ, मिक्सर जार में कर दूँगी। ये देखिए, और और मैं इसमें थोड़े बहुत कुछ मसाले डालूंगी। ये मैंने जीरा डाला हुआ है और थोड़ी सी हींग ये देखिए, और नमक एज टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा भी आप पसंद करते हो। और मिर्च हम डाल ही चुके हैं, धनिया तो उसमें है ही। और ये देखिए, मैंने चटनी जो है बना के रख ली है। फ्रेंड्स, अगर आपको थिक लगे तो आप साथ में पानी भी ऐड कर सकते हैं पीसते समय। और हमारी चट, चटनी एकदम रेडी है। और इधर मैंने रखी है कढ़ाई, जिसको मैं गर्म कर लूँगी। और मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा घी। ये देखिए, आप फ्रेंड्स घी की जगह ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और इस घी को मैं पूरी कढ़ाई में अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी इस तरीके से। ये देखिए, अब मैं इसमें डालूँगी जीरा एक चम्मच। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जीरा डाल दिया है। अब मैं इस जीरा को अच्छे से चटकने दूँगी, तब मैं इसमें डालूँगी हींग। ये मैंने हींग डाल दी है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डालूँगी बिल्कुल ज़रा सी हल्दी। बस सारी वेजीज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए, इसलिए मैं ये थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ। अब मैंने जितनी भी वेजीज काट के रखी हुई हैं वो डालूँगी, लेकिन उससे पहले मैंने डाल दी हरी मिर्च। इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। और ये देखिए, ये सारी वेजीज हैं जिनको मैंने काट के रखा हुआ था, ये सभी मैं एक साथ इसमें डाल दूँगी और इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इनको हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक भूनेंगे और गैस की फ्लेम को आप मीडियम टू स्लो रखिए। और ये देखिए, साथ में मैंने ये अदरक भी डाल दिया था और धनिया ही केवल मैंने बचाई हुई है। अब इन सब चीज़ों को मैं अच्छे से इस तरीके से चलाऊँगी और जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाएँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इनमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। हाँ, मैंने लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर डाला हुआ है और नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। और फ्रेंड्स, हरी मिर्च भी हमने काट कर डाली है, तो लाल मिर्च डालते समय ध्यान रखिए। और इधर मैं आटा गूंद कर रेडी किए ले रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, जब तक कि हमारी जो वेजीज हैं वो ठंडी होने के लिए मैंने रख दी हैं, जब तक वो ठंडी होंगी तब तक हम ये आटा गूंद के रेडी कर लेंगे इस तरीके से। और मैंने इसमें ये मैदा भी मिला दी है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो फुल मैदा ले सकते हैं और चाहें तो फुल गेहूँ का आटा ले सकते हैं और चाहें तो दोनों की हाफ हाफ क्वांटिटी ले सकते हैं। और मैंने इस पर डाली है आजमाइन हाथों से मसल कर। ये दो चम्मच मैंने दही डाला है और मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच ये देखो घी। आप चाहें तो ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। और मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी ताकि आटे में भी थोड़ा नमक का टेस्ट आ जाए। और मैं इन सब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, और मैंने आटा देखिए गूंद के रेडी कर लिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इतना सॉफ्ट आटा गूंद के रेडी किया है। और मैं इसको अब ढककर रख दूँगी रेस्ट के लिए, एटलीस्ट 20 से 25 मिनट के लिए इसको मैं रेस्ट के लिए रख दूँगी। और इधर मैंने देखिए वेजीज ठंडी होने के लिए रख दी थी, तो मैंने जिस बर्तन में भर्त किया था उसी में, उसी के ऊपर रख दी थी। आप चाहे तो कढ़ाई में भी ठंडा कर सकते हैं या किसी अनदर बर्तन में निकाल के भी ठंडा कर सकते हैं। यहाँ पर जो मैंने धनिया काट के रखी हुई थी वो इसमें ऐड कर दी है और सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, मसाले हम कढ़ाई में ही सारे मिला चुके थे और फिर मैं ये सारा जो स्टफ़ है वो मैं दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी। इधर देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो आटा है वो भी अच्छे से रेडी हो गया है। अब मैं जो पराठे हैं वो बनाना स्टार्ट करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आ, मैंने अपना आ, एक पराठा सेक भी लिया था और लेकिन मैं फिर भी आपको सारे पराठे सेक के दिखाती हूँ, एक दो और आ, फिर मैं बाकी के सारे पराठे सेक लूँगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम डो का थोड़ा सा पार्ट लेंगे, ये देखिए, और इसकी जो है इस तरीके से मसल कर लोई बना लेंगे इस तरीके से। अब हम थोड़ा सा पत्थर लगा के अब इसको थोड़ा सा मैंने स्प्रेड कर लिया है। अब हम इसमें डो की क्वांटिटी रखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा भरना चाहें तो आप ज़्यादा भी भर सकते हैं, अगर आप कम पसंद करते हो तो आप थोड़ा कम डो भी भर सकते हैं। और इस तरीके से किनारों से दबाते हुए घुमाते हुए हम इसको इस तरीके से बंद कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से बंद करेंगे तो कभी भी आपके पराठे में एक्स्ट्रा आटा नहीं निकलेगा। और इस तरीके से फिर हमने इसको बंद करके और मैं इस तरीके से इसको स्प्रेड करते हुए ऐसे बेलने से बेल लूँगी इसको। और ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा वो पराठा वो हो गया था उसमें हाँ, घी लगने के लिए, तो मैं उसमें घी लगा दूँ। तो ऐसे ही हम दबा दबा के इसको सेक लेंगे तवे पर। फ्रेंड्स, हमको बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना होता है गैस का। तो देखिए मैंने ये पराठा बेल कर रेडी कर लिया है, ये बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं फटा है। फ्रेंड्स, हमको आटे को थोड़ा बहुत ही लूज़ मारना होता है, गूंदना होता है। अगर वैसा आप गूंदेंगे तो आपके जो पराठे हैं बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। ये देखिए, ऐसे ही मैं दूसरा पराठा भी रेडी किए ले रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी पराठे हैं और टेस्ट में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और आप इन्हें किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मैंने तो टमाटर और हरी धनिया की चटनी बनाई हुई है। तो ये देखिए, मैं इनको सेक लूँगी इस तरीके से। ये देखिए, आप फ्रेंड्स इन पराठों का कोई भी शेप भी दे सकते हैं, स्क्वायर या मैं तो इनको सिंपल राउंड शेप में किए ले रही हूँ, बना ले रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और देख कितनी आसानी से बन रहे हैं, बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं फट रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने अपने तीन पराठे जो है सेक लिए हैं। इसी तरीके से मैं बाकी के पराठे भी सेक लूँगी। और मैं यहाँ पर रख रही हूँ हरी धनिया की जो चटनी मैंने बनाकर रखी हुई थी वो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी प्लेट लगाकर रेडी कर ली है और आप देखिए, मैं आपको इन्हें तोड़कर भी दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बढ़िया बने हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है और ये देखिए कितनी स्मूथली टूट रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं खिंच रहे हैं। और ये देखिए मैं आपको इनसे खोल कर दिखाती हूँ कितनी सारी वेजीज भरी हुई हैं। और ये देखिए बिल्कुल फूला है किनारों तक। और आप भी फ्रेंड्स इनको बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, बड़ी ही यम्मी लगते हैं, टेस्टी लगते हैं और हेल्दी तो होते ही हैं। और आप इन्हें किसी भी सॉस के साथ भी और रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और बनाइए, खाइए, अपने बच्चों को खिलाइए। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब फ्रेंड ज़रूर कर दीजिए कर दीजिए। अगर आप एक लाइक करते हैं तो मुझे थोड़ा हौसला मिलता है। Okay, bye.